मैंने अपनी एक वीडियो में आप लोगों को बताया कि अगर कोई टर्मिनेट हो जाए या सैलरी भी ना मिले, डिले हो जाए, सैलरी भी देने के चक्कर में आपको टर्मिनेट भी कर दिया गया है, अगर ये सिचुएशन आती है तो आपको कौन कौन सी आपके पास रेमेडीज़ है, किस किन किन तरीकों को अपनाकर आप अपनी वो सैलरी रिकवर कर सकते हैं या अपनी वो जॉब आप पा सकते हैं वापस। तो उसमें एक है कि आपको labour कमिश्नर को आपको शिकायत पत्र लिखना है। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको वो शिकायत पत्र कैसे लिखना है।
टू द जब हम स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहली बात आती है एड्रेस लेने की, labour कमिश्नर का एड्रेस कैसे लेना है। तो मैं एग्जांपल देती हूँ, मान लीजिए आपकी कंपनी स्टेट के अंडर है, ये भी ध्यान रखना है स्टेट में है कि सेंटर में है। आप वेबसाइट से भी पता कर सकते हैं अपनी कंपनी की। अब जैसे हरियाणा स्टेट labour कमिश्नर के बारे में जानना है तो आप गूगल पर लिखेंगे ऐसे हरियाणा स्टेट labour कमिश्नर, तो लेबर डिपार्टमेंट की वेबसाइट ओपन हो जाती है। तो इसमें अगर आप डायरेक्ट भी इस वेबसाइट पर चले गए तो कोई बात नहीं, अबाउट में जाकर ये आएगा, एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप में है ये, ये देखिए। अगर आप डायरेक्ट भी उस वेबसाइट पर जाते हैं तो जब आप उस पर क्लिक करते हैं तो ये देखिए ये सब नेम्स आ गए। तो ये फिफ्थ नंबर पर है श्री पंकज अग्रवाल, देखिए labour commissioner cum chief inspector of factory, और ये आगे उनका मोबाइल नंबर, उस फ़ोन नंबर, और उसके बाद है thirty base building first floor sector seventeen Chandigarh. तो इस तरह से आप उनका एड्रेस ले सकते हैं। यहाँ से आप एड्रेस कॉपी कीजिए, ठीक है, और उसके बाद आपको ये लेटर में पेस्ट कर देनी है टू द करके। अब जब आप टू द के बाद आप ये एड्रेस लिखेंगे, उसके बाद आपको विषय लिखना है कि सैलरी के बारे में है या आपकी Termination के बारे में है। उसके बाद आपको अपना नाम, पूरा पता, मोबाइल नंबर ये अच्छे से लिखिए। उसके बाद बनाम मतलब वर्सेस, किसके खिलाफ आप ये कंप्लेन कर रहे हैं, तो कंपनी का नाम, कंपनी के जो भी हाई अथॉरिटी है उसका नाम, अगर कॉन्ट्रैक्टर्स हैं तो कितने हैं उन सब के नाम, वन टू थ्री ऐसे करके। उसके बाद अब मैं इस विभाग में काम करता था, आप जिस भी डिपार्टमेंट में काम करते हैं या करता हूँ जो भी है, मैंने इस तारीख को ज्वाइन किया, आपने जिस तारीख को ज्वाइन किया और इतने टाइम से मैं काम कर रहा था या कर रहा हूँ, ठीक है, ये लिखकर उसके बाद एक बात का ध्यान रखिए, आप ऐसे पैरा बनाकर लिखिए। पैरा बनाने से क्या होगा कि आप जो पढ़ने वाला है उसको समझ आएगी, वो थोड़ा ध्यान से पढ़ेगा। तो क्लियर कट कम शब्दों में अपनी बात पूरी करनी है। मेरी इतनी सैलरी थी और मैं इतने घंटे काम करता था। अगर आपको कोई अवार्ड प्रमोशन कंपनी की तरफ से कुछ भी मिला है तो वो ज़रूर लिखिए, अवार्ड प्रमोशन कंपनी की तरफ से, कार्य में कोई कमी नहीं थी आपकी। अब ये चीज़ ये शो करती है कि आप एक ईमानदार और बहुत ही होनहार एम्प्लॉय रहे हैं अपनी कंपनी के। नौकरी से निकालने से पहले मुझे कोई वार्निंग नहीं दी गई, ये सब बातें, और किस वजह से निकाला गया वो डिटेल आप यहाँ पर देंगे, और सैलरी रोक दी गई, कब से रोक दी गई वो बात इसमें बताइए। और अगर आपने बड़े अधिकारों से, अधिकारियों से भी बात की है और अगर उन्हें कोई मेल किया है, कोई एप्लीकेशन दिया है, तो ये देखिए उसकी फ़ोटोकॉपी ज़रूर साथ में लगिए और उसका, उसके बारे में भी बताइए कि मैंने मेल किया था या एप्लीकेशन दी थी। अब ये भी ज़रूर मेंशन कीजिए कि आप घर में इकलौते हैं, घर का जो खर्चा है वो सब आपके ऊपर है, और अगर आपके बच्चे हैं तो बच्चों की भविष्य का सवाल है, स्कूल की फ़ीस, इसके बारे में भी डिटेल लिखिए, पैरा बना के ऐसे। और उसके बाद अब अगर उसके बाद आता है कि आप क्या चाहते हैं, मतलब नौकरी वापस मिले, जो सैलरी रह गई है वो सब मिले, ये सब डिटेल यहाँ पर लिखनी है आपने कि नौकरी अगर मान लीजिए एक साल से आप घर में बैठे हैं, वो नौकरी छूटी हुई है, तो उस एक साल की वो सैलरी भी आप डिमांड कीजिए, क्योंकि उनके गलत एक्शन की वजह से आपका नुकसान हुआ है। और लास्ट में आपने अपना नाम, पता, मोबाइल नंबर और बाद में हस्ताक्षर और दिनांक ये दीजिए। और जब आप ये पोस्ट करते हैं या ऑफिस में जब आप पोस्ट करेंगे, उन्हें देंगे, ऑफिस में हैंड ओवर भी करते हैं, तो आप रिसीविंग ज़रूर रखिए, क्योंकि ये एक प्रूफ भी होना चाहिए आपके पास कि आपने इस तरह की एप्लीकेशन दी है। तो इस तरह से आप एप्लीकेशन लिख सकते हैं।